एक बड़ा अजीब सा चेंज आएगा जिससे कि एक नया लाइफ शुरू होगी। तो ये मेरे को बताएं, अगर ऐसा होता है तो इनकी पत्री ठीक है, मगर मैं श्योरिटी से कह सकता हूं इस साल इनकी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट है ये साल।
जी। इस वर्ष गौरीदत्त जी आपकी जो जिंदगी है उसमें टर्निंग पॉइंट है। बच्चों के बारे में थोड़ा ध्यान रखिए उनका, अपनी वैवाहिक जिंदगी को सहेज कर रखिए, अपनी जिंदगी में आगे बढ़िए और इस साल निश्चित रूप से कुछ ऐसा होगा जो आपकी जिंदगी में एक नया बदलाव लेकर आएगा। लेकिन यह बदलाव जो है शुभ होगा, अच्छा होगा, सकारात्मक होगा। बहुत बहुत शुभकामनाएं जी जागरण की तरफ से भी आपके लिए। मित्रों, जिंदगी है तो बहुत सी समस्याएं हैं, बहुत सी परेशानियां हैं, बहुत सी ऐसी बातें हैं जो सुलझाए नहीं सुलझती और बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो बिना मांगे हमें जिंदगी में मिल जाती हैं और कई बारी बहुत सी चीजों के लिए हम टूट टूट कर जीते हैं, तब भी वो हमें प्राप्त नहीं होती। ये सब किया धरा है ग्रहों का, ये सारा काम है सितारों की चाल का। कैसे आप उनको परख सकते हैं, कैसे अपने ग्रहों के बारे में, अपने सितारों के बारे में आप और ज्यादा से ज्यादा जान सकते हैं। भृगुनाड़ी ज्योतिष कार्यक्रम का यही उद्देश्य है। हमारे साथ डॉक्टर Shanker Adawal जी अभी विद्यमान हैं। साढ़े दस बजे तक आपके सवाल इस कार्यक्रम में शामिल किए जा सकते हैं। सवाल पूछने का तरीका एसएमएस भी हो सकता है। अपने मोबाइल में टाइप कीजिए नाड़ी, एनएडीआई, दीजिए स्पेस, लिखिए जन्मतिथि, जन्म का समय, जन्म का स्थान, आपका सवाल, आपका नाम, शहर का नाम। अभी भेजिए 57575 पर। अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। भृगुनाड़ी ज्योतिष में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत। मित्रों, जिंदगी की समस्याओं का समाधान ज्योतिष विज्ञान से संभव है। हमारे साथ ज्योतिष विज्ञान के आचार्य डॉक्टर Shanker Adawal जी विद्यमान हैं। दस से भी ज्यादा बड़े बड़े ग्रंथ आपके ज्योतिष विज्ञान पर प्रकाशित हो चुके हैं। बहुत ही एमिनेंट स्कॉलर के रूप में आप जाने जाते हैं और आपकी एक अलग पहचान है देश और दुनिया में। आप चाहें तो इनकी विद्वता का, इनके अनुभव का लाभ ज्योतिष विज्ञान के माध्यम से ले सकते हैं। तरीका वही आप जानते ही हैं, या तो कीजिए हमें टेलीफोन कॉल्स या भेजिए एसएमएस। एसएमएस का तरीका आपको पता है, आपने मोबाइल में टाइप कीजिए नाड़ी, एनएडीआई, दीजिए स्पेस, लिखिए जन्म की तिथि, जन्म का समय, जन्म का स्थान, आपका सवाल, आपका नाम, अभी भेजिए 57575 पर। ब्रेक पर जाते समय एक दर्शक हमारे साथ जुड़ी थी, रेणु जी, लुधियाना पंजाब से, उनको शामिल करते हैं। हेलो, आपका स्वागत है भृगुनाड़ी ज्योतिष में।
हेलो, हाँ जी नमस्कार जी।
नमस्कार। जन्म तिथि, जन्म का समय और स्थान।
हाँ जी, ए, सौरभ गर्ग।
सौरभ गर्ग,
हाँ जी,
सौरभ के बारे में जानना चाहती है, उनकी जन्म की तिथि बताइए
सोलह
जी। Sixteenth,
eight
sixteenth of August
nineteen ninety seven.
1997।
हाँ जी, हाँ जी,
छोटा बच्चा है ये जी। 16 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे, समय बताइए।
सोलह आठ उन्नीस सौ सतानवे, six twenty eight P M.
हाँ जी, छह बजकर अट्ठाईस मिनट संध्याकाल।
हाँ जी, लुधियाना।
बर्थ प्लेस लुधियाना में जन्म हुआ है।
अभी आपके सुपुत्र हैं बारह साल के, क्या जानना चाहती हैं इनके बारे में?
पढ़ाई के बारे में और हेल्थ के।
छह बज के बीस मिनट ना,
छह अट्ठाईस, सिक्स ट्वेंटी एट पीएम, लुधियाना में जन्म हुआ है।
अट्ठाईस अट्ठाईस।
सौरभ के बारे में जानना चाहती है, रेणु जी लाइन पर हैं। इनकी एजुकेशन के बारे में पूछना चाहती हैं, किस क्षेत्र में कामयाब हो सकते हैं ये जानना चाहती हैं।
हाँ जी। हाँ अब मतलब ब्रेक नहीं आना चाहिए कोई।
ब्रेक नहीं आना चाहिए।
हाँ जी।
कार
इसके बाद आपको मेहनत करना पड़ेगा इसके पढ़ाई के लिए ना, इसको आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। आप मेहनत करिए, किस तरह इसको आगे पढ़ाइए, क्योंकि ये बच्चा चंचल है थोड़ा सा, मतलब मून और जुपिटर रेट्रोग्रेड है, जुपिटर डेबिलिटेटेड है, राहु के साथ है, तो मतलब इसको आपको पढ़ाई में ध्यान लगवाना पड़ेगा। आप बहुत छोटा बच्चा, इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं कहता, मगर आप एज पेरेंट्स कोशिश करिए कि पढ़ाई करें।
कुछ ऐसा हो सकता है कि कोई बच्चे के लिए माता या पिता कोई पूजा प्रार्थना या कोई उपचार करना चाहे तो आप बताना चाहें?
सबसे बड़ी पूजा प्रार्थना ये कि अपने बच्चे के साथ रहें, उनको पढ़ाए, उसको उसको बैठें, अब वो उसके उस पर फोकस करें।
जी जी, समय दें।
अब मंदिर में जाके बच्चे के लिए पूजा करने से तो कुछ होगा ना, भगवान भी तभी मदद करेगा ना।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत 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 बढ़िया, बहुत व्यवहारिक बात डॉक्टर शंकर जी ने कही है कि आप बच्चे को समय दीजिए, उसको ठीक से नर्चर करिए, उसकी प्रतिभा को निखारिए, उसको ठीक से पढ़ाइए ताकि वो भविष्य में आगे बढ़ सके। और थोड़ी सी ग्रह चूंकि नाजुक है तो और भी ज्यादा ध्यान दिए जाने की आवश्यकता है। सौरभ के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। एक एसएमएस और प्राप्त हुआ है, नाम है सविता, एट्थ ऑफ सितंबर 1979 जन्म का तिथि है इनकी, दिल्ली से एसएमएस भेजा है। लास्ट डिजिट है 9061।
एट्थ ऑफ सितंबर क्या
बर्थ डेट है 8 सितंबर उन्नीस सौ उन्यासी, 79, एट्थ ऑफ सितंबर 1979, 4 पीएम, 4 बजे शाम के दिल्ली में जन्म हुआ है।
1979।
आर्थिक जो स्थिति है, आर्थिक जो समस्या है, उसका समाधान कब तक हो जाएगा और इसके लिए कोई उपाय पूछना चाहा है, कोई रत्न पहनना चाहती हैं, स्पष्ट लिखा है कि रत्न बताएं। सविता फ्रॉम दिल्ली।
देखिए, इनका इस साल जो है वो एक अच्छा समय है, और पहले से पिछले साल इनका बहुत ही खराब था, इस साल थोड़ा अच्छा समय जिससे इनका कुछ काम वगैरह चालू हो जाएगा।
जी।
जहां तक इनको रत्न का सवाल है, शनि राहु सूर्य के घर में, सूर्य बारहवें में, तो, तो एक तो सूर्य को अर्घ दें, अपने जब वो टीका लगाती है अपने आईब्रोज के बीच में, तो एक काला छोटा सा काला टीका जो होता है बीच में वो लगाएं, और रात को ये तुलसी के पेड़ पे अगर दिया जला दें, ये तीन चीजें करें और अपने अंदर संकल्प करें कि सब ठीक हो जाएगा।
हम्म। जी। जी।
बाकी तो सब चीज मेहनत से ठीक होती है। इनका समय अच्छा आ गया है, जून के बाद अच्छा समय, और अगले दो साल जो इनकी बहुत ही खराब समय था, मतलब बहुत ही खराब था, उससे मतलब बेहतरीन की तरफ चालू हो जाएगा।
चाहेंगे। कोई रत्न भी इनको बताना चाहेंगे? रत्न के लिए स्पेशली इन्होंने पूछा है विशेष रूप से कि कोई रत्न धारण करना चाहे तो आर्थिक स्थिति और बेहतर हो सके, जिससे जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं वो रिमूव हो जाएं।
इनका जुपिटर मरकुरी है, पन्ना धारण करें, क्योंकि जुपिटर का नक्षत्र लॉर्ड इनका जो है वो मरकुरी है।
पन्ना धारण करें,
तो लोग कहेंगे अगर किसी मेरे हिसाब से, तो मेरी अपनी गणना है, ये एक पन्ना और छोटा मोती दोनों साथ, हालांकि दोनों वो नहीं होते मगर एक साथ चांदी में दोनों को करके ये धारण करें, उससे फायदा होगा।
जी लॉकेट बनवा सकती हैं
हाँ, मगर बाकी तो ये जो किस्मत में लिखा है वो तो होगा ही।
हम्म।
उसको ऊपर नीचे करने के लिए सब पूजा पाठ रत्न अपने अंदर संकल्प बढ़ाने के लिए उसके लिए होते हैं कि अपने अंदर का इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक हो जाए।
जी जी जी
जो अंदर की मशीनरी है, अगर आदमी अपना ख्याल नहीं रख सकता दूसरे का ख्याल भी नहीं रख सकता।
जी जी बहुत खूब जी।
तो ये अंदर की मशीनरी को थोड़ा ठीक करने के लिए, संकल्प बढ़ाने के लिए सब रत्न सब उपाय होते हैं।
जी
मगर अगर इनसे किस्मत बदलने लगे तो हम यहाँ नहीं बैठे रहते और बाकी लोग जहां है वो वहां नहीं बैठे रहते।
जी वहां नहीं होते। बहुत खूब। डॉक्टर Shanker Adawal जी की यही खासियत है, यही विशेषज्ञता है कि बिना किसी लाग लपेट के जो विज्ञान की बात है वो आप तक पहुंच जाए।
ये बिल्कुल पक्की बात।
यदि रत्न और बाकी उपायों से बहुत कुछ संभव हो सकता होता तो सबकी जिंदगी बदल गई होती। जो किस्मत में लिखा है, जो तकदीर में लिखा है, वो निश्चित रूप से हमें भोगना ही होता है। रही बात पूजा प्रार्थना की या डिटर्मिनेशन की, जो संकल्प है वो हमारे सामर्थ्य को, हमारी क्षमताओं को, हमारे धैर्य को और हमारी प्रतिभा को अधिक विकसित करते हैं, अधिक समृद्ध करते हैं, जिससे हम जिंदगी के संघर्ष पथ पर मुस्कुराते हुए अच्छे ढंग से उन चुनौतियों का सामना कर सकते हैं। डॉक्टर Shanker Adawal जी ऐसा कहते हैं। एक और मित्र हमारे साथ जुड़े हैं, ओम प्रकाश, मध्य प्रदेश से, उनको शामिल करते हैं। हेलो,
हेलो, हाँ जी नमस्कार। मैं
नमस्कार, स्वागत है आपका भृगुनाड़ी ज्योतिष में।
जी हाँ, थैंक यू सर.
अपनी जन्म की तिथि, जन्म का समय और स्थान बताइए।
आ, मेरी जन्म तिथि है चौबीस चार अस्सी।
Twenty fourth of April nineteen eighty.
Yes sir.
समय बताइए,
सॉरी सर,
टाइम बताइए, टाइम ऑफ बर्थ.
टाइम है साढ़े ग्यारह बजे के आसपास।
11 AM. Birth place कहां पे जन्म हुआ था आपका?
सर गांव है सर
जिला बताइए, क्या डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर क्या है?
बैतूल। बैतूल।
बैतूल।
टाइम क्या
टाइम है 11 बजे प्रातः।
प्रातः यार
हाँ जी, बैतूल में जन्म हुआ है, एमपी।
टाइम साढ़े ग्यारह बजे सर,
11 बजे,
साढ़े ग्यारह बजे।
साढ़े ग्यारह बजे, 11:30 AM, twenty fourth of April nineteen eighty, eleven thirty AM, Betul MP में जन्म हुआ है। ओम प्रकाश नाम है। सवाल क्या जानना चाहते हैं आप ओम प्रकाश जी?
आ, सर एक्चुअली मेरी शादी में थोड़ा विलंब हो रहा है।
फाइनेंशियल पोजीशन।
विवाह में विलंब हो रहा है,
जी हाँ सर, तो बताएं थोड़ा।
और इसके अलावा और भी कुछ पूछना चाहेंगे?
नहीं बस विवाह में थोड़ा विलंब हो रहा है बस।
आप किसी लड़की के जान जान पहचान है आपकी? हेलो,
डॉक्टर शंकर जी आपसे सवाल पूछ रहे हैं, ओम प्रकाश जी जवाब दीजिए।
अच्छा, इनका शादी बस इस साल हो जाएगी, चाहे वो जान पहचान से हो चाहे बिना जान पहचान के हो।
जी।
इनकी शादी जो है इस साल जून और दिसंबर के बीच में इनकी शादी निश्चय है। थोड़ा टेंशन से होगी, मगर थोड़ा संघर्ष होगा, थोड़ी वाद विवाद होगी, कुछ दिख रहा है मेरे को उस प्रकार होगी, मगर शादी इस साल निश्चय हो जाएगी, परेशान ना हो।
हम्म इंतजार का जो फल है वो मीठा होता है, अच्छा होता है। थोड़े से संघर्ष के उपरांत इस वर्ष जून के पश्चात आपके विवाह का योग उदित हो रहा है। आपका विवाह इस साल हो जाएगा। थोड़े से झंझट होने के संकेत मिल रहे हैं आपके चार्ट से। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके लिए, और आप बहुत समय से इसकी प्रतीक्षा में भी हैं। एक एसएमएस और शामिल करते हैं। ये एसएमएस हमें प्राप्त हुआ है नॉर्थ ईस्ट से, अगरतला से आया है। इनकी जन्मतिथि है फिफ्टींथ ऑफ सितंबर 2008। अपने बच्चे के बारे में यानी जानना चाहते हैं। बहुत छोटा बच्चा है।
सितंबर,
फिफ्टींथ ऑफ सितंबर 2008,
जुलाई अगस्त 9 हो गया ना,
टाइम है चार बजकर दस मिनट सुबह एएम, four ten AM.
सुबह के।
Place है अगरतला त्रिपुरा। राजेश शर्मा है और पूछना चाहते हैं कि क्या चीज करनी चाहिए कि बच्चे का जो भविष्य।